दोस्तों ये है hero destini 125 BS6 का 100 Million Edition, इसे limited edition भी बोलते हैं। इस limited edition में नया और स्पेशल क्या दिया है और क्या-क्या बदलाव हुए हैं, इसकी फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। ये hero destini 125 का टॉप मॉडल है और इसमें चार वेरिएंट आते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको इसका जो वाइजर है वो ब्लैक और वाइट कलर में दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर की साइड में आपको hero का थ्री डी में लोगो मिल जाता है और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ। और यहाँ पर नंबर प्लेट का ऑप्शन दिया है, यहाँ पर आपको जो है एयर के वेंट मिल जाते हैं और इसके एप्रेन के ऊपर आपको जो है क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको लॉन्ग टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिसकी साइड में आपको जो है डीआरएल मिल जाती हैं वाइट कलर की, जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही हैं। और यहाँ पर आपको जो इंडिकेटर हैं वो बल्ब वाले दोनों तरफ देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ से भी देख सकते हैं। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है प्रोग्राम्ड एफआई और 100 Million Edition का लोगो मिल जाता है, जैसा कि ये limited edition है। और इसके फ्रंट मडगार्ड पर आईबीएस का लोगो दिया गया है, यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। और यहाँ पर नब्बे सौ दस का टायर साइज दिया गया है, इसमें ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और इसमें इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और यहाँ पर ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। तो अब मैं बात करूँ इसके मीटर कंसोल की, तो इसके मीटर कंसोल में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आपको डिजिटल और एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं और यहाँ पर इकोनॉमी जोन दिया गया है। यहाँ पर I three S की इंडिकेशन लाइट और मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है इंजन माल फंक्शन लाइट और साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको जो है डिजिटल टाइप का मीटर मिल जाता है। इसमें फ्यूल की reading, kilometre per hour speed की रीडिंग और किलोमीटर की रीडिंग देखने को मिल जाती है। और इसके साइड में आपको साइड मिरर मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। इसमें भी आपको चेंजेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको low beam high beam switch, इसी में आपको पासिंग स्विच मिल जाता है। नीचे आपको मिल जाता है इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर I three S का स्विच मिल जाता है ब्लू कलर का, और इसके नीचे की साइड में आपको जो है मिल जाता है सेल्फ का स्विच। अब बात करें इसके बदलाव को लेकर, तो इसके डैशबोर्ड का जो कलर है वो मैरून कलर का दिया गया है। व्हाइट कलर के ऊपर मैरून कलर का जो डैशबोर्ड का जो कलर है वो इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रहा है। और इसके नीचे की साइड में I three S का लोगो मिल जाता है और 100 Million Edition का लोगो देखने को मिल जाता है। इस स्कूटर में बस यही बदलाव हुआ है, इसके डैशबोर्ड का जो कलर है वो पूरा चेंज कर दिया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और यहाँ पर मैन स्टैंड दिया गया है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। और यहाँ पर destini 125 का थ्री डी में लोगो मिल जाता है, जो कि मैरून कलर का दिया गया है। और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर जो प्लेट लगी है वो फाइबर की दी गई है, मेटल की नहीं है, जो कि सिल्वर फिनिश के साथ मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में भी जो प्लेट दी गई है वो भी मेटल की नहीं है, वो भी फाइबर की मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ इसकी सीट की क्वालिटी की। तो इसकी जो सीट है वो डुअल टोन कलर में दी गई है और जैसा कि ये limited edition है तो इसकी जो कुशनिंग है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है नॉर्मल स्कूटर के मुकाबले। और यहाँ पर 100 Million Edition का इसकी सीट के ऊपर लोगो देखने को मिल जाता है। और इसके पीछे की साइड में एक यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है वाइट कलर का और यहाँ पर फाइव लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है एक्सटर्नल। और यहाँ पर आपको मैट ब्लैक फिनिश मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है टेल लैम्प मिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ। और इसकी जो इंडिकेटर है वो भी आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ से आप इसके टेल लैम्प को और इंडिकेटर को देख सकते हो, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहे हैं। और नीचे की साइड में hero का लोगो मिल जाता है और यहाँ पर नंबर प्लेट लगाने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको destini 125 का थ्री में लोगो मिल जाता है मैरून कलर के साथ। और यहाँ पर क्रोम का एलिमेंट दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है पिलियन के लिए। और यहाँ पर आपको किक का लीवर मिल जाता है ब्लैक कलर का। और इसके इंजन का जो कलर है वो ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है। और इसके पीछे वाला जो टायर साइज है वो नब्बे सौ दस का दिया गया है। इसमें सीएट कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक दी गई है और ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसके पीछे की साइड में unit swing with spring loaded hydraulic damper type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। अब बात करें इसके इंजन की तो इसमें 124.6 सीसी का air cooled four stroke two valve single cylinder BS6 fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 9.1 पीएस की 7000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.4 एनएम का 5500 आरपीएम पर। और इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो ये 4.19 सेकंड में 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अचीव कर लेता है। और यहाँ पर साइड स्टैंड और मेन स्टैंड मिल जाते हैं, जो कि साइड स्टैंड अभी असेंबल नहीं है। और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हैं, जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है। और इसके सीट के नीचे की साइड में एक कैरी हुक मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। और इसके डैशबोर्ड के ऊपर की साइड में भी एक हुक मिल जाता है सामान के लिए। और यहाँ से आप इसके की पॉइंट को देख सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ इसके बूट स्पेस की। तो सबसे पहले हम इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसका जो बूट स्पेस है वो जो है 19 लीटर का दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके अंदर की साइड में आपको जो एक एलईडी की लाइट मिल जाती है नाइट के लिए। और यहाँ पर आपको एक अच्छी सुविधा भी मिल जाती है, इसमें आप अपना मोबाइल चार्जिंग भी कर सकते हैं। इसमें डेटा केबल लगाकर आप अपने मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं, जो कि एक नया फीचर्स है जो आपको इस स्कूटर में पहले भी मिलता था। और इसके पीछे की साइड में 5 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलती है, जो कि एक्सटर्नल दी गई है। तो अब हम बात करें इसके माइलेज की, तो इस स्कूटर में आपको 50 टू 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं, 40 से 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चलाते हैं, तो ये आपको 50 से 55 की माइलेज आराम से निकाल कर दे देगा। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसकी ऑन रोड कीमत की, तो destini 125 100 Million Edition की ऑन रोड कीमत है ड्रम वेरिएंट के साथ चौरानवे हज़ार रुपये, ninety four thousand rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE HERO Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कलकत्ता या आसपास से हैं तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये वीडियो दोस्तों आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो कार, बाइक और स्कूटर की आपके लिए लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।